अगर तुम अपने भीतर विकसित हो जाओ तो कोई अहंकार नहीं होगा, कोई पूर्वाग्रह नहीं होगा। आप शुद्ध, निरपेक्ष भाव से कार्य करेंगे। जो अपने भीतर की शांति को नहीं छूता, उसे आराम कभी नहीं मिलेगा। अच्छा घर होना, अच्छा खाना खाना, अच्छे कपड़े पहनना अच्छे से जीने के साधन है। वे हमारे जीवन के लक्ष्य नहीं हैं। आपके जीवन की गुणवत्ता इस बात से तय होती है कि आप कितने शांतिपूर्ण और आनंदमय हैं। आपके दुखी होने का एक ही कारण है कि आप खुश रहने की कोशिश कर रहे हैं। यदि आप सफल होना चाहते हैं तो सफलता की तलाश ना करें, योग्यता, सशक्तिकरण की तलाश करें। आप जो सबसे अच्छा कर सकते हैं उससे कम कुछ ना करें। जीवन में सबसे खूबसूरत क्षण वे क्षण होते हैं जब आप अपनी खुशी व्यक्त कर रहे होते हैं, ना कि जब आप इसे खोज रहे होते हैं। जब आप होशपूर्वक साधारण होना चुनते हैं तो आप असाधारण बन जाते हैं। डर सिर्फ इसलिए है क्योंकि तुम जीवन के साथ नहीं जी रहे हो, तुम अपने मन में जी रहे हो। चमत्कार होने की प्रतीक्षा ना करें, जीवन का सबसे बड़ा चमत्कार स्वयं जीवन है। आत्मविश्वास आपके लिए कुछ कर सकता है, लेकिन स्पष्टता के बिना आत्मविश्वास एक बड़ी आपदा है। अपने फोन के माध्यम से सब कुछ देखना केवल आपकी धारणा को सुन्न कर रहा है, वह वास्तव में किसी भी तरह से आपके जीवन के अनुभव को नहीं बढ़ाता है। जब सृष्टि का स्रोत आपके भीतर है तो सभी समाधान आपके भीतर है। समस्याएँ सिर्फ आपके द्वारा बनाई गई है। आपकी अधिकांश इच्छाएँ वास्तव में आपके बारे में नहीं है, आपने अभी-अभी उन्हें अपने सामाजिक परिवेश से उठाया है। यदि आप वास्तव में जीवन के उच्च आयामों को जानना चाहते हैं तो आपके भीतर शांति और आनंद की निरंतर भावना होनी चाहिए। यदि आप जीवन को सहजता से और बिना किसी उलझाव के चलते हैं तो वह परिपक्वता है। एक बार जब आपका मन बिल्कुल स्थिर हो जाता है तो आपकी बुद्धि मानवीय सीमाओं को पार कर जाती है। हर चीज को जैसा है वैसे ही देखने से आपके जीवन में सहजता से चलने की शक्ति और क्षमता मिलती है।
सारी मान्यताएँ कहीं न कहीं धराशायी हो जाएगी, केवल वास्तविकता ही टिकेगी। ग्रह पर हर दूसरा प्राणी अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर रहा है, इसमें केवल मनुष्य ही है हिचकिचाते हैं। अगर हम व्यक्तिगत परिवर्तन के लिए काम नहीं करते हैं तो विश्व शांति की बात करना सिर्फ मनोरंजन है। अगर कोई आपके अहंकार पर कदम रखता है तो वह तुरंत ही आपका दुश्मन बन जाता है, लेकिन गुरु एक ऐसा मित्र है जो लगातार आपके अहंकार को रोकता है। जब मनुष्य स्वयं को बदलने के लिए तैयार हो तभी सच्ची क्रांति हो सकती है। कर्म के आनंद को आप तभी जान पाएंगे जब आप अपने स्वभाव से आनंदित होंगे। दुनिया में कोई समस्या नहीं है, बस स्थितियां हैं। कुछ परिस्थितियां जिन्हें आप संभालना जानते हैं, कुछ आप नहीं जानते कि कैसे संभालना है। खास बनने की कोशिश ना करें। यदि आप साधारण हैं, दूसरों की तुलना में अधिक सामान्य हैं, तो आप असाधारण हो जाएंगे। निराशा और अवसाद का मतलब है कि आप अपने खिलाफ काम कर रहे हैं। यदि आप 100% तार्किक रूप से सोचते हैं तो वास्तव में जीवन की कोई संभावना नहीं है। केवल एक चीज जो आपके और आपके भलाई के बीच खड़ी है वह एक साधारण तथ्य है। आपने अपने विचारों और भावनाओं को अंदर के बजाय बाहर से निर्देश लेने की अनुमति दी है। जब तक आप सही चीजें नहीं करेंगे, आपके साथ सही चीजें नहीं होंगी। धन की आवश्यकता है, लेकिन वास्तव में हमें कितने धन की आवश्यकता है? यदि हम एक सफल जीवन को यदि हम एक सफल जीवन के अपने विचार को एक आनंदमय जीवन में बदल दें तो हम पाएंगे कि धन की हमारी आवश्यकता में नाटकीय रूप से कमी आएगी। आज लोग सिर्फ काम करते हैं, काम करते हैं और काम करते हैं, इसलिए नहीं कि वे कुछ शानदार बना रहे हैं, बल्कि सिर्फ इसलिए कि उन्हें काम करना है, अन्यथा वे नहीं जानते कि ये खुद के साथ क्या करना है। सुखी जीवन के लिए शांति और आनंद मूलभूत आवश्यकताएं हैं। सूरज की रोशनी आपके घर में आती है, इसलिए नहीं कि आप इसे चाहते, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आप खिड़कियां खोलते हैं। अविश्वसनीय चीजें अविश्वसनीय चीजें तभी की जा सकती है जब हम उन्हें पूरा करने के लिए प्रतिबद्ध हो।